हेलो एवरीवन, अभी हम लोग कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी में derivatives of inverse trigonometric functions के बारे में पढ़ेंगे। मतलब साइन इनवर्स एक्स का differentiation, cos inverse x, tan inverse x, sec inverse x, cot inverse x and cosec inverse x, इन पांचों का डिफरेंशिएशन देखेंगे हम लोग। तो चलिए करते हैं शुरू। तो पहला हम लोग करेंगे first one, y is equal to sine inverse x का, साइन इनवर्स एक्स का डिफ्रेंशिएशन करेंगे। तो चलिए करते हैं इसको। देखो अगर y is equal to sine inverse x है हमारे पास, तो x equal to कितना हो जाएगा हमारे पास, x equal to sine y हो जाएगा हमारे पास। तो अगर हम d x by d y निकालना चाहते हैं, d x by d y निकालना चाहते हैं, तो हम ऐसे कर सकते हैं, फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड से करेंगे हम लोग। Limit h tending to zero sine of y plus h minus sine y whole divide by कितना, एच। बिल्कुल जैसा हम लोग d y by d x करते थे तो sine of x plus h minus sine x by h करते थे, तो वैसे ही d x by d y हम लोग यहाँ पे निकाल रहे हैं। ओके, तो this will be equal to limit h tending to zero, sine c minus sine d का फॉर्मूला हमारे पास कितना होता है, two sine sine c minus d by two, c minus d by two into होता है हमारे पास cos of c plus d by two, c plus d by two और होल डिवाइड बाई कितना है हमारे पास, h. Okay, now this one is y y cancel out हो गया हमारा, तो इसको थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं। Limit h tending to zero, तो ये आपका कितना आ जाएगा, आ, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं sine of h by two, ठीक है, वो ऊपर वाला, और cos of y plus y two y plus h by two, और होल डिवाइड बाई कितना हमारे पास, एच है। ओके, और इस टू को हम नीचे लेके चले जाते हैं तो एच बाई टू। अब देखो एच अगर जीरो को टेंड कर रहा है तो ये तो हमारा स्टैंडर्ड वाला फॉर्म बन जाएगा, ये स्टैंडर्ड फॉर्म बन गया, तो ये तो वन हो जाएगा, और एच अगर जीरो को टेंड करे तो ये जीरो, तो आपका बन क्या जाएगा, कॉस वाई बन जाएगा। ये बन गया आपका कॉस ऑफ वाई। तो हमारे पास ये कॉस वाई क्या है, कॉस वाई तो हमारे पास d x by d y है, और हमें पता है कि d x by d y को हम one upon d y by d x लिख सकते हैं, यानी कि आ जाएगा आपका वन अपॉन कॉस वाई। तो सिंस हम लोगों ने जो मान के रखा था कि y equal to कितना है हमारे पास, साइन इनवर्स एक्स था हमारे पास, y equal to sine inverse x था। ओके, पर मैं देख लेते हैं हम लोग, हाँ y equal to sine inverse x लिया था हमने, तो x equal to sine y आ गया था हमारे पास, यहाँ से x equal to कितना था हमारे पास, साइन वाई। ओके, तो कॉस वाई अगर साइन वाई एक्स है हमारा, तो कॉस वाई कितना हो जाएगा, कॉस वाई हो जाएगा root over one minus x square. Okay, तो this differentiation will be equal to what, cos y की जगह पे root over one minus x square लिख दिया जाए, तो हमारे पास d y by d x जो आ गया वो आ गया one upon root over one minus x square. तो ये आ गया आपका पहला डिफ्रेंसिएशन, यानी कि d of sine inverse x divide by d x, this will be equal to what, one upon root over one minus x square. Okay, तो ये आपका पहला वाला हो गया। अच्छा, इसका जो डोमेन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा हमारे पास, आ, इसकी बात कर रहे हैं, domain of, domain of sine inverse x का डैश, साइन इनवर्स एक्स का डैश, इसके डैश की बात कर रहे हैं, ठीक है। देखो साइन इनवर्स एक्स का तो हमें पता है कि माइनस वन से वन होता है, लेकिन साइन इनवर्स एक्स के डैश का जो होगा ना वो जो हो जाएगा आपका, माइनस वन से लेके और वन हो जाएगा, यानी कि माइनस वन और वन जो होगा वो एक्सक्लूड हो जाएगा क्योंकि उस पर ये डिफाइन नहीं होगा। अब जैसे मान लेते हैं कि वन रखते हो तो रूट ओवर कितना हो जाएगा, वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, तो one upon zero is not defined, तो वो भी और माइनस वन दोनों हमें क्या करना होता है, हटा देना होता है, ठीक है। तो ये आ गया पहला आपका। दूसरे पे आते हैं, दूसरा हो जाएगा y is equal to cos inverse x. Cos inverse x का करते हैं हम लोग, तो यहाँ से हमारे पास x इक्वल टू कितना आ जाएगा, कॉस वाई। तो again d x by d y जो हो जाएगा हमारे पास वो फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड से limit h tending to zero cos of y plus h minus cos y whole divide by कितना आ जाएगा, एच। तो this will be equal to limit h tending to zero cos c minus cos d कितना होता है, minus two sine c plus d by two into हो जाएगा हमारे पास sine of c plus d by two, c minus d by two, c plus d by two, c plus d by कितना टू, और होल डिवाइडेड बाई कितना है हमारे पास एच। ओके, अब यहाँ से देखो ये आपका वाई से तो वाई चला गया, तो ये बन जाएगा आपका this one will be equal to Limit h tending to zero, ये देखो इसको अगर थोड़ा सा हम रीअरेंज करें तो this one will be sine h by two, इस टू को नीचे लेके चले जाते हैं तो ये कितना बन जाएगा आपका एच बाई टू और into sine of two y और प्लस एच डिवाइड बाई कितना टू। तो ये आपका स्टैंडर्ड बन गया, स्टैंडर्ड बना इसका मतलब कि कितना हो गया, वन हो गया। और एच अगर जीरो को टेंड करे तो ये आपका टू वाई बाई टू बन जाएगा, यानी कितना बन जाएगा वाई, यानी कि ये आपका आ गया माइनस का कितना साइन वाई। अगर ये आपका माइनस का साइन वाई है तो ये क्या था, हमने निकाला था d x by d y, तो this is equal to minus का साइन वाई। तो यहाँ से हमारे पास d x by d y क्या हो जाएगा, sorry d y by d x कितना आ जाएगा, d y by d x is equal to one upon मतलब minus one upon sine y. Okay, अब हमारे पास हमने क्या माना था, y equal to cos inverse x, that implies x equal to cos y. तो हमारे पास यहाँ पे d y by d x कितना जाएगा, minus one upon sine y, sine y कितना जाएगा, root over one minus cos square y, root over one minus x square. तो ये आपका दूसरा आ गया किसका, y is equal to cos inverse x का डिफ्रेंसिएशन। ठीक है, ओके, तो हमने निकाल लिया था कॉस इनवर्स एक्स का डिफ्रेंसिएशन, ये आया था हमारे पास। अब अगेन यहाँ पे भी देखें तो हमारे पास कॉस इनवर्स एक्स का जो के डैश का जो डोमेन होगा, सॉरी कॉस इनवर्स एक्स का जो एक्स का डोमेन होगा, domain of, domain of cos inverse x dash, मतलब इस फंक्शन का जो डोमेन होगा वो हमारे पास कितना होगा, अगेन माइनस वन से वन होगा हमारे पास। ध्यान रखोगे आप लोग कि कॉस इनवर्स एक्स का जो डोमेन होता है वो तो हमारे पास कितना होता है, माइनस वन से वन, जिसमें कि मतलब इसका जो डोमेन होता है वो तो हमारे पास माइनस वन से वन होता है, जिसमें माइनस वन और वन दोनों इंक्लूडेड होता है, लेकिन यहाँ पे इंक्लूडेड नहीं होगा, क्योंकि इंक्लूड करेंगे तो वो नॉट डिफाइंड हो जाएगा। ठीक है, चलिए आते हैं अगले पे, <clears throat> third पे। थर्ड हमारे पास y is equal to tan inverse x, इसका करते हैं। ठीक है, तो चलिए tan inverse x का निकालते हैं। तो यहाँ से हमारे पास x इक्वल टू कितना जाएगा, x इक्वल टू हो जाएगा tan y। Okay, तो यहाँ से हमारे पास d x by d y कितना जाएगा, d y equal to limit h tending to zero, ये हो जाएगा आपका tan of y plus h, y plus h minus tan y whole divide by कितना h, ठीक है। अब यहाँ पे tan y minus tan h ऐसा कोई फॉर्मूला हमें तो पता है नहीं, कोई फॉर्मूला नहीं पता है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको साइन और कॉस में कन्वर्ट कर देते हैं। तो इसको कन्वर्ट किया जाता है तो ये कितना जाएगा आपका sine of y plus h whole divide by cos of y plus h minus sine y divide by cos y whole divided by h. Now this will be equal to limit h tending to 0. अगर एलसीएम लिया जाए तो एलसीएम लेके हम उसको नीचे कर देते हैं, तो h into cos y into cos of कितना आ जाएगा आपका y plus h. Okay, तो ये आपका आ जाएगा sine of y plus h into cos y minus sine y into कितना cos of y plus h, ये बन जाएगा हमारे पास। अच्छा, तो sine A cos B minus cos A sine B, ये किसका फॉर्मूला है हमारे पास, साइन ए माइनस बी का। तो ऊपर में फॉर्मूला लगा देते हैं, ये हो जाएगा limit h tending to zero, sine of A minus B का फॉर्मूला हो जाएगा। तो साइन ऑफ ए का काम कौन कर रहा है, ये बी का काम ये करेगा हमारे पास। तो y plus h minus y whole divide by आ जाएगा आपका h into cos y into cos of y plus h. Okay, y से y चला गया आपका, अब साइन एच बाई एच बन गया, वो तो वन हो जाएगा आपका, एच जीरो को टेंड करेगा, तो ये फाइनली बन जाएगा आपका, वन अपॉन कितना, cos square y, cos y और cos y cos square x हो जाए, कॉस स्क्वायर वाई हो जाएगा। ओके, अब हमारे पास कितना था, हम्म, हमारे पास ये क्या निकला, D x by D Y निकला, D x by D Y जो निकल गया वो निकल गया one upon cos square y. That implies कि हमारे पास जो D Y by D x आ जाएगा, D Y by D x आ जाएगा, वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा हमारे पास cos square y. Okay, again D Y by D x को हम लोग क्या लिख सकते हैं, D Y by D x को one upon sec square y लिख सकते हैं, यहाँ से कॉस स्क्वायर वाई को सेक स्क्वायर वाई, ये आया हमारे पास। अच्छा, हमने वाई इक्वल टू क्या रखा था, sec inverse x, sorry tan inverse x, y is equal to रखा था हमने tan इनवर्स एक्स। तो यहाँ से हमारे पास एक्स इक्वल टू कितना आया था, x equal to tan y. तो sec inverse y, sec square y को हम one plus tan square y लिख सकते हैं। तो यहाँ से आ जाएगा d y by d x equal to one upon one plus Tan square y and this will be equal to one upon one plus कितना एक्स स्क्वायर। तो हमारे पास d of tan inverse x, tan inverse x का जो, जो डिफ्रेंसिएशन आ गया हमारे पास with respect to x will be equal to one upon one plus x square. Okay, ये हो गया। ये हर एक के लिए डिफाइन है, तो इसका जो डोमेन होगा हमारे पास, डोमेन वो पहले की तरह x belongs to are होगा। ओके, चलिए ये हमने थर्ड वाला कर लिया। ये कौन सा था, tan inverse x का डिफरेंशिएशन हमने निकाल लिया। अब आते हैं अगले वाले पे और निकालते हैं सेक इनवर्स एक्स का। Next one fourth is y equal to sec inverse x. Okay, चलिए आते हैं, करते हैं इसको y equal to sec inverse x का। तो यहाँ से हमारे पास x equal to कितना आ जाएगा, x equal to हो जाएगा सेक y, तो d x by d y जो होगा हमारे पास वो कितना आ जाएगा, limit h tending to zero sec of y plus h minus sec y whole divide by कितना h। तो this will be equal to limit h tending to zero, इसको कन्वर्ट कर देते हैं one upon cos of y plus h minus one upon कितना कॉस वाई और होल डिवाइड बाई कितना हमारे पास एच है। एलसीएम ले लेते हैं तो ये आ जाएगा limit h tending to zero, ये बन जाएगा आपका cos y minus cos y plus h whole divided by h into cos y into cos of y plus h. अब cos c minus cos d का फॉर्मूला लगा देते हैं यहाँ पे, तो cos c minus cos d का फॉर्मूला जो होता है वो कितना होता है, minus two sine c plus d by two, यानी कि y plus y plus h by two और इंटू हो जाएगा हमारे पास sine c minus d by two, y minus y minus h whole divide by कितना टू, और पूरे के नीचे आ जाएगा आपका h cos y cos of कितना y plus H. अब यहाँ से देखो आपका y से y चला गया। अब इस माइनस टू को अगर हम नीचे लेके आ जाएं तो माइनस का h बाई टू बन जाएगा, तो हम यहाँ से इसको हटा देते हैं। अच्छा, अब देखो आप कि क्या बन गया, sine minus h by two यहाँ से आप देखो तो sine minus h by two बन गया और माइनस का एच बाई टू, तो वो तो आपका वन हो जाएगा, तो उसको हटा ही देते हैं। बाकी क्या बन गया आपका, limit h tending to zero. इसको अब आप सॉल्व करो तो ये कितना बन जाएगा आपका, साइन वाई बन जाएगा, साइन वाई और होल डिवाइड बाई ये कॉस वाई और cos y, cos square y. और मतलब लिमिट अब नहीं लेते, लिमिट तो हमने रख दिया है, तो लिमिट जब हमने रख दिया, एच का वैल्यू रख दिया, तो इसको इस तरह फॉर्म में आ गया हमारे पास, ठीक है। आई होप यहाँ से एच का वैल्यू जीरो रखा हमने तो कॉस वाई आ जाएगा, और यहाँ से एच का वैल्यू जीरो रखा तो cos y plus y two y divide by two y आ जाएगा आपका। ओके, तो ये क्या आया, ये आया हमारे पास अभी d x by d y, ये आया हमारे पास d x by d y, तो d x by d y आएगा कितना, साइन वाई और डिवाइड बाई कितना, कॉस स्क्वायर वाई। ओके, तो हमारे पास यहाँ से d y by d x कितना आ जाएगा, d y by d x जो हो जाएगा वो हो जाएगा कॉस स्क्वायर वाई और डिवाइड बाई कितना, साइन वाई। ओके, तो यहाँ से और थोड़ा चेंजिंग करते हैं हम लोग। आ, हमने क्या माना था, y equal to sec inverse x, sec inverse x यानी कि एक्स इक्वल टू कितना था हमारे पास, एक्स इक्वल टू था सेक वाई, ठीक है। तो इसको देखो कैसे चेंज कर रहे हैं हम, d y by d x equal to इस कॉस स्क्वायर वाई को हम अगर cos y into cos y और whole divide by sine y लिखें तो कोई दिक्कत नहीं है। This will be cos y को वन अपॉन सेक वाई लिखा जा सकता है, sec y into cos y by sine y. अब इस कॉस वाई को जब आप नीचे लेके आओगे तो आपका नीचे में कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका टेन वाई। ओके, अब sec y one upon sec y और टेन वाई कितना आ जाएगा आपका, one upon root over sec square y minus one. तो ये बन जाएगा आपका कितना, sec y one upon x हो गया into one upon root over कितना, एक्स स्क्वायर और माइनस कितना वन। ओके, तो ये आ गया आपका क्या, d y by d x, d y by d x यानी कि सेक इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन जो हो जाएगा वो हमारे पास कितना हो जाएगा, one by x root over, one upon root over x square minus one. Okay, अच्छा, अगर मान लेते हैं कि आप कंपटीशन का तैयारी कर रहे हो ना, तो आपको एक चीज़ ध्यान रहना चाहिए कि अगर देखो एन सी ई आर टी लेवल तक हो तब तो ठीक है, लेकिन अगर आप कंपटीशन का तैयारी कर रहे हो तो आपको ध्यान रहे कि d y by d x जो होता है वो होता है हमारे पास one upon modulus of x और वन अपॉन मतलब one upon modulus of x root over x square minus one होता है हमारे पास, ठीक है। अब ये क्यों होता है वो आप ना सेक इनवर्स एक्स का ग्राफ बना के बता देख सकते हो, ठीक है। जब सेक इनवर्स एक्स का ग्राफ बनाओगे मान लेते हैं कि ये हमारा पाई बाई टू है, ओके। तो हमारा जो सेक इनवर्स एक्स का जो ग्राफ होता है ना वो कुछ ऐसा होता है, इससे इधर और फिर इससे इधर। ये हमारे पास कितना होगा, ये हमारे पास वन होता है, ये माइनस वन होता है, ठीक है। ये पाई बाई टू है हमारे पास, ये पाई है और ये ज़ीरो है। तो आप ये देख सकते हो कि इसके किसी भी पॉइंट पे जब आप टेंजेंट ड्रॉ करोगे, आप किसी भी पॉइंट पे कोई भी पॉइंट पकड़ लो और आप उस पर टेंजेंट ड्रॉ करोगे, टेंजेंट ड्रॉ करोगे तो जो उसका स्लोप आएगा ना, जो उसका स्लोप आएगा वो क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। किसी भी पॉइंट पे ये कर लो आप, ठीक है। इसका मतलब कि इसका जो d y by d x होना चाहिए, ये जो टेंजेंट हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि tangent at any point, at any point will make, will make क्या, एक्यूट एंगल, एक्यूट एंगल बनाता है। और एक्यूट एंगल बनाता है तो tan theta जो होगा हमारे पास, जो कि d y by d x होता है, वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा फर्स्ट क्वाड्रेंट में होने से। तो इसलिए हम लोग ने क्या करते, हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे मॉड एक्स लगा देते हैं। अब एन सी ई आर टी में ना आपको हमेशा उसी तरीके से दिया जाएगा कि आप एक्स भी रखो तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। इवन उन्होंने एक्स की तरह से ही दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, फिर से वापस आते हैं इसके डोमेन पे, तो यहाँ से लिख देते हैं यहाँ पे कि domain of, domain of sec inverse x के डैश is क्या होगा हमारे पास, माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन यूनियन वन से इन्फिनिटी। अब अगर ध्यान हो आपको सेक इनवर्स एक्स का डोमेन, तो सेक इनवर्स एक्स के डोमेन में क्या होता था, यहाँ पे इक्वलिटी लगता, मतलब कि यहाँ पे क्लोज्ड ब्रैकेट लगता था, यानी कि वन और माइनस वन इंक्लूडेड होता था, लेकिन यहाँ पे इंक्लूडेड नहीं होगा हमारा। रीज़न ये है अगेन कि root over x square minus one आया है नीचे में डिनोमिनेटर में, ठीक है, तो वो हम लोग नहीं ले सकते हैं क्योंकि वन रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, not defined हो जाएगा, इसलिए उस चीज़ को हमें क्या करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो वही है हमारा कि देखो डोमेन जो होगा वही आएगा आपका। तो ये आपका हो गया fourth one sec inverse x का। चलिए अगला करते हैं कोसेक इनवर्स एक्स का, fifth one y equal to cosec inverse x का। ओके, आवाज़ में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है सिंस बारिश एक्चुअली हो रहा है और बार बार हो रहा है, रुक भी नहीं रहा है, एक बार होके फिर मतलब थोड़ा बंद होके फिर से स्टार्ट हो जा रहा है, तो मे बी साउंड में थोड़ा सा आपको मतलब प्रॉब्लम होगा, ठीक है, तो आप लोग मैनेज कर लेना थोड़ा उसको। Y is equal to cosec inverse x, okay, हमारे पास ये है, तो यहाँ से हम्म, x equal to कितना आ जाएगा हमारे पास, कॉसेक ऑफ वाई, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ से d x by d y कितना आ जाएगा, d x by d y equal to limit h tending to zero कितना आ जाएगा आपका, cosec of y plus h minus cosec y और होल डिवाइड बाई कितना, एच। अब अगेन कॉसेक उसका कोई फॉर्मूला हमें नहीं पता है तो हम लोग उसको क्या करेंगे, साइन में कन्वर्ट कर देते हैं। तो कितना आ जाएगा, one upon sine of y plus h minus one upon sine y whole divide by कितना, एच। तो this will be limit h tending to zero, okay, h into sine y into sine of y plus h, और ये बन जाएगा आपका कितना, sine y minus sine of y plus h, okay. तो अब यहाँ पे sine c minus sine d का फॉर्मूला लगा देते हैं। Limit h tending to zero कितना जाएगा, two sine, two sine c minus d by two, two sine c minus d by two यानी कि c minus d by two into कितना, कॉस ऑफ होता है c plus d by two, c plus d by two और whole divided by, whole divided by h into sine y into sine of कितना, वाई प्लस एच, ओके। तो यहाँ से आप देखो कि ये वाई से वाई चला गया आपका, थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं इसको। तो limit h tending to zero ये आपका ऊपर में आ जाएगा sine of minus h by two into cos of two y plus h by two whole divided by h, इस टू को नीचे लेकर आ जाते हैं, h by two sine y into sine of कितना, वाई प्लस एच। देखो हम एक काम करते हैं, यहाँ पे माइनस एच बाई टू है ना, तो यहाँ पे भी माइनस एच बाई टू लगा देते हैं और यहाँ पे माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, बात बराबर ही हो जाएगा। अब हुआ क्या कि ये स्टैंडर्ड फॉर्म बन गया हमारा, ये स्टैंडर्ड फॉर्म, तो इसका तो वैल्यू वन हो जाएगा। अब एच जीरो को रखते हैं तो देखो क्या क्या बन जाएगा आपका, एच जीरो को रखा जाए तो माइनस वन इंटू यहाँ से कितना जाएगा आपका, कॉस ऑफ वाई बन जाएगा, और नीचे में कितना जाएगा आपका, साइन स्क्वायर वाई। तो ये क्या निकल के आया हमारे पास, ये निकल के आ गया d x by d y.
तो आपका d x by d y हो जाएगा, वो हो जाएगा minus cos y divide by कितना, साइन स्क्वायर वाई। तो यहाँ से d y by d x कितना हो जाएगा, d x by d y will be minus of sine square y और होल डिवाइड बाई कितना, cos of y. Okay, again थोड़ा सा इसको चेंज करते हैं, minus of one upon cosec y into cot y. Sine square y को मतलब साइन स्क्वायर वाई को पिछले की तरह sine y into sine y करके एक साइन को नीचे लेके आ गए और दूसरे साइन को कॉस वाले के नीचे लेके आ गए, तो ये बन जाएगा हमारे पास। अब हमने यहाँ पे क्या रखा था, y is equal to cosec inverse x था हमारे पास, कॉसेक इनवर्स एक्स, तो x इक्वल टू कितना था हमारे पास, कॉसेक ऑफ वाई था हमारे पास। ओके, अब कॉट वाई कितना होता हमारे पास, तो, अ, कॉसेक स्क्वायर वाई जो होगा हमारे पास that will be one plus cot square y, ठीक है। तो कॉट वाई जो हो जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो यहाँ से आपका d y by d x जो आ जाएगा, d y by d x जो आ जाएगा that will be minus one divide by cosec y की जगह पे कितना आ जाएगा आपका, एक्स हो जाएगा, और ये रूट ओवर कितना आ जाएगा आपका, एक्स स्क्वायर माइनस वन। तो ये आपका डिफ्रेंसिएशन हो गया किसका, कॉसेक इनवर्स एक्स का। Again, uh, domain of, domain of cosec inverse x जो होगा हमारे पास वो क्या होगा, माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन और यूनियन कितना, वन से इन्फिनिटी। रीज़न अगेन वही सेम कि वन पे ये नॉट डिफाइंड हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो कॉसेक इनवर्स एक्स के डैश, एक्चुअली इसका डैश है, ठीक है, यानी कि इसके डिफ्रेंसिएशन का डोमेन की बात कर रहे हैं। अगेन अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो थोड़ा सा आपको ज़्यादा सोचना पड़ेगा, और वो ये है कि आपको फिर से यहाँ पे मॉड एक्स लगाना पड़ेगा, रूट ओवर कितना, एक्स स्क्वायर माइनस वन। क्योंकि देखो इसको लगाने से हुआ क्या कि d y by d x, आप ये कह रहे हो ना कि एक्स का कोई भी वैल्यू हुआ तो माइनस लगा दिया तो क्या हो गया, निगेटिव हो गया हमारे पास। That implies कि d y by d x जो होगा वो हमेशा क्या होना चाहिए, निगेटिव होना चाहिए। यही हुआ ना, क्योंकि ये भी पॉजिटिव हो गया और ये भी पॉजिटिव हो गया, तो एक बाहर में ऊपर में हमने निगेटिव लगा दिया तो हमेशा निगेटिव। और वो आप कॉसेक इनवर्स एक्स का ग्राफ देख के बता सकते हो कि हाँ भैया ये जो होता है वो हमेशा निगेटिव होता है, ठीक है। देखो कैसे, आ, ये आपका आ जाएगा कुछ इस तरीके से आता है ग्राफ इसका, से इधर इस तरीके से, से इधर इस तरीके से। ओके, ये जो होता है आपका, ये होता है वन, और ये जो होता है आपका कितना होता है, माइनस वन होता है, वाई एक्स। ओके, तो अब आप यहाँ पे देखो कि कोई भी किसी भी पॉइंट पे जब आप टेंजेंट ड्रॉ करोगे, किसी भी पॉइंट पे जब आप टेंजेंट ड्रॉ करोगे तो आपका जो स्लोप होगा वो क्या होगा, निगेटिव होगा। तो इसकी वजह से जो d y by d x है ना, क्योंकि एंगल जो होगा ना, वो एंगल जो होगा वो हमेशा क्या बनेगा, ऑब्ट्यूस एंगल बनेगा आपका। और ऑब्ट्यूस एंगल बनेगा तो tan of any obtuse angle क्या होता है हमारे पास, ऑब्ट्यूस एंगल यानी कि 90 डिग्री से 180 डिग्री के बीच में। सेकंड क्वाड्रेंट, सेकंड क्वाड्रेंट में टैन निगेटिव होता है, ठीक है। I hope इसके बारे में आपको पता होगा, ये तो बेसिक सी चीज़ है स्लोप। ओके, तो ये आ गया आपका कॉसेक इनवर्स एक्स का। चलिए कॉसेक इनवर्स एक्स हो गया हमारे पास, अभी एक रह गया, last one cot inverse x, sixth one. चलिए सिक्स्थ ऐसे लिख देते हैं, y is equal to cot inverse x, ठीक है। तो यहाँ से अगर किया जाए तो x equal to कितना जाएगा, कॉट ऑफ वाई। तो हमारे पास यहाँ से d x by d y कितना जाएगा, d x by d y equal to limit h tending to zero cot of y plus h minus cot y whole divide by कितना जाएगा h, and this will be equal to limit h tending to 0 cos of y plus h divide by sin of y plus h minus cos y by sin y whole divide by कितना h। Okay, now this will be equal to limit h tending to 0 sin y into cos of y plus h minus cos y into sin of y plus h और whole divided by h into sin y into sin of y plus h। अब sin A cos B minus cos A sin B किसका फॉर्मूला होता है, sin A minus B का फॉर्मूला होता है। तो limit h tending to zero sin A minus B ये बन जाएगा आपका, और नीचे में बन जाएगा h into sine y into sine of कितना y plus h. Okay, now y से y चला गया आपका, तो चाहो तो आप यहाँ पे माइनस लगा लो या फिर साइन ऑफ माइनस थीटा को जो, जो होता है आपका माइनस का साइन थीटा होता है, जैसे करना है वैसे कर लो आप। यहाँ पे क्या कर लो, साइन ऑफ एच माइनस का sine h whole divide by h into sine y into कितना, sine of y plus h. Okay, अब ये तो आपका स्टैंडर्ड वाला बन गया, साइन एच बाई एच वो तो वन हो जाएगा, तो this limit will be equal to what, minus one upon कितना हो जाएगा, साइन स्क्वायर वाई। ओके, तो this will be, ये क्या आया हमारे पास, ये तो d x by d y आया हमारे पास, तो d x by d y आ गया आपका माइनस का one upon sine square y, तो d y by d x कितना हो जाएगा आपका, d y by d x जो हो जाएगा वो हो जाएगा माइनस का साइन स्क्वायर वाई, माइनस का साइन स्क्वायर वाई। ओके, हमने क्या माना था, कॉट के फॉर्म में हमें लेके आना है ना, और हमने क्या माना था, y is equal to cot inverse x, तो यहाँ से x equal to कितना आएगा हमारे पास, x equal to cot y हो जाएगा। अच्छा, साइन स्क्वायर वाई को हम लोग क्या कर लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं d y by d x equal to minus one upon cosec square, और कॉसेक स्क्वायर वाई कितना होता है हमारे पास, one plus cot square y, तो d y by d x equal to minus one upon one plus कितना, cot square y, and this will be equal to minus one upon one plus x square. तो d y by d x जो हो जाएगा वो आपका कितना हो जाएगा, minus one upon one plus x square. ठीक है, again domain of, domain of जो कॉट इनवर्स एक्स का जो डैश होगा वो क्या होगा हमारे पास, आर होगा, क्योंकि ये सबके लिए डिफाइन है। अच्छा, यहाँ पे देखो आप, तो d y by d x जो होगा ना, जो d y by d x है वो हमेशा निगेटिव है, और वो आप, कॉट इनवर्स एक्स का जो ग्राफ होगा उसका ग्राफ बना के देख सकते हो, ठीक है, कि वो हमेशा क्या होता है, डिक्रीजिंग फंक्शन होता है। D y by d x के निगेटिव होने का मतलब क्या होता है, ये डिक्रीजिंग फंक्शन है। चलिए इसके बारे में हम लोग आगे बातें करेंगे, अभी इसी चैप्टर में हमें बातें करनी है। आ, इसमें होगा नहीं तो फिर अगले वाले में, एक्चुअली इसमें नहीं होगा, अगले वाले में एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स में इसके बारे में बातें करेंगे। तो चलिए मैंने छः के छः जो थे वो आपको प्रूफ करा दिए, ठीक है। ये जो दे के रखा था इसने दो करा के रखा था, दो दिया हुआ था साइन इनवर्स एक्स का और टैन इनवर्स एक्स का दो का दे के रखा था, हमने सबका कर दिया। ओके, अब नेक्स्ट हमारा होगा एक्सरसाइज 5.3। Thank you. इसका पीडीएफ जो है वो डिस्क्रिप्शन लिंक में हम डाल देंगे, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। और मैंने पिछले वाले में, पिछले वाले वीडियो में एक थोड़ा सा गलती कर दिया था, तो आप उसका थोड़ा सा ध्यान रखोगे आप। आई थिंक जो गलती था वो ये था, एक्चुअली मैंने यहाँ पे ना कॉस वाई छोड़ दिया हुआ था, ठीक है। जब हमने इसको इस साइड लेके आए थे जब हम लोग, तो कॉस वाई जो था वो हमने, मतलब यहाँ पे ये वाई कॉस वाई होगा ना, ये कॉस वाई जो मल्टीप्लाइड है ना इसमें, तो वो मैंने छोड़ दिया था, तो उसका आप लोग ध्यान रखोगे। मैंने पीडीएफ में चेंज कर दिया था और डिस्क्रिप्शन में उसके बारे में बता भी दिया था कि कहाँ पे मैंने गलती की है। Okay, thank you.